Good morning children of class 2. Today we revised chapter 3 and the chapter name is Good Manners. Good Manners means अच्छी आदते. Having good manners means behaving in a way that people like. Good manners means क्या होता है? वैसे manner जो लोगों को पसंद आता है. मतलब अच्छा भी है. अच्छा भी है. अच्छा भी होः हम जब दूसरों के साथ करते हैं तो ये दूसरे लोगों को पसंद आती है. No one likes ill-mannered people. Ill-mannered means बुरा बेवार. तो ऐसे बेवार को दूसरे लोग पसंद नहीं करते है. General manners. General manners मतलब जो डेली में हम लोग यूज करते हैं. जैसे people greet each other when they meet. जब पीपल एक दूसरे से मिलते हैं, तो क्या बोलते हैं? Some say good morning और good evening. तो हम लोग at first उन्हें good morning सुबा का टाइम है, तो good morning बोलते हैं. और शाम में मिलते हैं, तो good evening बोलते हैं. People wish each other when they part two. They say goodbye और good night. और जब मिलने के बाद लोग एक दूसरे से अलग होने लगते हैं, तो good bye बोलते हैं. और अगर रात में हम last बार मिल रहे हूं, तो उससे में हम good night बोलते हैं. जैसे यहां दो लोगों के भी दिखाया गया है, एक friend, how are you अपनी friend से पूछ रहा है, तो दूसरा friend उसे fine, thank you, and you, वो उसे reply करता है कि मैं ठीक हूं, और तुम कैसे हो, and you, यह एक good manner है, इस तरह के बिवहार से हम दूसरे लोगों से प्यार पाते हैं, और लोग हमें अच्छ कहते हैं, इसलिए हमें good manners को अपनाना चाहिए, अच्छी आदतों को अपनाना चाहिए, ताकि समाज में हमारी अच्छी जगह बनें, और लोग हमें प्यार करें, इसके अलाबे और से बहुत सारे good manners हैं, जिसके बादे में हम लोग next class में धीरे धीरे जानेंगे, कि और कौन से ऐसे word हैं, जिसका यूज करके हम लोग डेर सारे good manners को अपना सकते हैं, thank you